कि अपसब आज की जो क्लास है वह यह बताने के लिए है कि एकल संक्रमणिये मत परणाली क्या होता है सिंगल ट्रांसफरेवल वोटिंग सिस्टम क्या होगा अब आपको लगता होगा सिर्फ यह यह मैं इसलगें कुछ समझते हैं कुछ भाक जाते हैं और थोरा से संजें क्योंकि वो थोरा सब्सक्राइक टों इसको हम लोग एकड़र करेंगे और भी इसमें चीज़ों को साथ में देखेंगे लेकिन राश्टपती के इलेक्षिम प्रासेस में और pross buna क्या-क्या है साथ 35 चाहिए इस सिर्फ लोग सभा के लोग होंगे यह थोरा सा ब्रीफ करेंगे बस हम यहां फोकस हमारा यहां पर होगा सबसे पहले कभी भी राश्पति का जो एलेक्शन होता है तो आपको पता है कि सिर्फ और सिर्फ Elected Member PARTICIPATE करते हैं पहला सिर्फ Elected Member participate करते हैं Elected Member किसका तो संसद की लोकसभा का रजचसभा का और State के विधान सभा का सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर किसी भी इस्थिति में विधान परिक्सद अगर कहीं है भी आपको पता है विहार उर्षाइन सब जगह पे है तो विधान परिशद के मेंबर उसके अंदर पार्टिसिपेट नहीं कर सकते है अगर है भी तब भी नहीं करेंगे तो सिर्फ लोगसभा, राजसभा और विधान सभा के एलेक्टेड मेंबर कोई नॉमिदेट नहीं और कोई भी और मेंबर नहीं सिर्फ चुन के जो गहा है वही हो गया पहला क्लिया 35 एज होना चाहिए, इंडियर होने चाहिए, यह सब चीज़े है अब यहाँ पर होता क्या है यहाँ पर दो टर्म है आपका दो है, एक है आनुपातिक परतिनिजित परणाली और दूसरा है एकल संक्रमणिय मत परणाली आनुपातिक परतिनिजित परणाली के लिए दो फॉर्मूला है इसको आनुपातिक परतिनिजित क्यों कहते है क्योंकि MP का vote value अलग होता है जो सांसद होते उनका vote value अलग होता है और जो MLA होते हैं यानि राज्य विधान सभा के elected member होते हैं उनका vote value अलग होता है दोनों को अलग-अलग तरीके से निकाला जाता है थोरा सा data आपके सामने है यह जब राश्च्पतिक election होता है तो एक MP का vote value 708 होता है चलो इसको नहीं इ जहां पर election होता है उसके लिए निर्वाचक मंडल होता है जिसमें लोग सभा, राज सभा और विधान सभा के elected member होते हैं टोटल अगर संख्या जोड़ दें तो 4896 बैटता है इसमें लोग सभा के elected member 543 राज सभा के elected member 233 और विधान सभा के टोटल elected member के संख्या 4120 है तो जोड भी नहीं है अब MP का जो वोट वैल्यू है वो 708 है हर एक MP का वोट वैल्यू 708 एक MP अगर मोहर लगाता है तो उसका वोट वैल्यू 708 होता है कुल निर्वाची सांसाद अगर लोग सभा राज सभा को मिला दें तो 776 हो जाएगा एंटू कर देंगे तो जो निकल के आएगा उनका वोट वैल्यू होगा। विधान सभा के कुल उल्यक्टेड मेंबर 420 है यहां पर अंतरघ्र विधाता है कि रिधान सभा के राज्य के अनुसार उनके विधायकों का वोट वैल्यू होता है जैसे उत्तर प्रदेस में एक विधायक का vote value 208 है जो पूरे इंडिया में सबसे ज़्यादा है उत्तर परदेश के एक विधायक का vote value 208 है जो इंडिया में सबसे ज़्यादा है वहीं सिक्किम की बात करें तो एक विधायक का vote value कितना है मात्र साथ है तो सिक्किम के 32 विधायक वोट भी करेंगे तो into 7 होगा that's it और यहाँ एक विधायक का वोट वैल्यू 208 है ठीके? अब सभी का वोट वैल्यू जब हम मिला देंगे तो हमारे पास जो आगरा निकल के आता है वो 1098903 का आता है इसका अब राष्टपती बनने के लिए आपको पता है कि राष्टपती बनने के लिए 50% प्लस हमको 1 चाहिए यह फॉर्मूला है यानि राष्टपती बनने के लिए हमें जितना भी वोट वैल्यू है उसका 50% प्लस एक और सीट होगा तभी बनेंगे लोग सभावाला बात नहीं है कि 100 seat है किसी को 30 भी आ गया और सब में 15-15 बट गया तो 30 वाला ज्यादा है तो वो पास कर जाएगा या 40 seat किसी को 42 आ गया 42 वाला निकल जाएगा ऐसा नहीं है 50% minimum इनको reserve करना है प्लस 1 रहेगा तभी राष्टपती बन पाएंगे otherwise नहीं ठीक है यहां तक clear कोई दिक्कत नहीं सबका एक vote value है और vote value क्यों है इसको हम लोग इस formula को देखते हैं पहला MP की बात कर ले पहले MLA की बात कर लेते हैं MLA का कैसे state wise अलग होता है इसका कारण है यह आप देखे MLA का MLA में लिखा हुआ है total value of an MLA total population of state यानि state का population माइने करता है यही vote value में एंधर ला देता है और दूसरा total number of elected member in the legislative assembly अब वहां की कितने लोग elected है plus वहां की population into one by one by thousand ठीक है अब one by thousand से जब हम divide करेंगे तो जो आकरा निकल के आएगा that is vote value of MLA इसमें होता ही है मालो की आकरा निकल के आया 205.6 मालो यह निकल के आया 0.6 निकल के आया तो फिर इसका क्या होगा तो इसका मतलब है उसमें अब हम 0.4 जोड देंगे और वह हो जाएगा 206 लेकिन उल्टा अगर ऐसा होता कि 205.4 आता तो 0.4 हम हटा देंगे और इसका vote value 205 हो जाता है तो 0.5 प्लस अगर होता है तो फिर ठीक है उसमें extra जोड के उसको एक कर देंगे और अगर कम होता है तो उसको छोड देंगे तो ऐसे formula है तो जब हम MP का वोट value में variation होता है लेकिन दूसरी थाप MLA के vote value में अंतर होता है UP का लग हो जागा सिक्किम का लग होगा बिहार का लग होगा तामिलाडू का लग होगा लेकिन MP का जब निकालने जाएंगे तो इसका formula क्या है MP का formula क्या है MP का formula है कि total value of votes of all MLA's of all state यानि जितने भी MLA का vote values है वो is called to total elected member इसको काट कूर दीजे तो जो आना है वो 708 के आसपास बैटेगा वो 708 आएगा और यही जो है यहाँ पे लिखा हो यहाँ पे पहले हम लोग डिसकस भी की हैं यह वाला 708 आएगा और यही vote value MP का होता है तो इसको तो हम लोग कहते हैं जो अनुपातिक परतिनित परणा ली है ठीक है वो representation है अब हम लोग बात करते हैं single transferable voting system इसको कहा जाता है एकल संक्रमणी यह मत परणा ली जिन जिन चेहरों को लिया गया है कि नितिश जी का चेहरा क्यों ले लिया गया है दरसला परणा मंत्री के होड में अब यह भी आ गया है बहुत मजबूती के साथ मोदी जी है अमीच सहे और आहुल गाने जस्ट पर एक्जामपल हमने इन चार उभरते हुए कुछ उभर चुके हैं सितारों को लिया है और काफी मज़े हुए संभावना होगी कोई भी बन जाए कौँ जानता है कलो के परणमंती जी तो राश्टपती ही सही अब इसको अच्छे से समझे सिंगल ट्रांसफरेबल वोटिंग सिस्टम को अच्छे से समझे होता क्या है एक वैलेट पेपर होता है राश्टपती का अलेक्षन वैलेट पेपर पे होता है जो फिस्कल वैलेट पेपर होता है उस पे होता है इवियेम पे नहीं होता उस वैलेट पेपर में एकल संक्र मणिये क्यों कहा जाता एक ही वैलेट पेपर होता है ठीक है उसके अंदर boxes बने होते हैं boxes के ऊपर अपना नाम होँआ अब क्या करना है सामने वाले को वोट करना है तो सामने वाला जो वोट करेगा तो मालो इसको इसने priority दी एक number तो नीचे वाला रो खाली नहीं हो सकता नीचे वाले को उसको मालो तीन पर करना है इसको चार पर करना है इसको पांच जैसे भी होगा फिर दूसरा इसको वड़ेगा तीसरा मतलब उसको पूरा feel करना है समझ मैरा पूरा भढ़ना है एक भी box शूट गया तो invalid voting होगा तो यहा प्रशह से अप दीए इसको सीधे इसी पर देखते हैं मालो ए भाई सहाव है एको लगता है कि नरिंद्र मोधी को पहले स्थान पर हमको देड़ा है यह मालो इसको तीसरे पर कर देते हैं यह चौत्य पर है यह दूसरे पर है ठीक है, माल लेते हैं, बी को लगता है नहीं, हमको ये बहुत पसंद नहीं है, तो हम इनको चार पर रखते हैं, हम इनको दो पर रखते हैं, हम इनको एक पर रखते हैं, हम इनको तीन पर रखते हैं, इसी तरह से कुछ और हो सकता है, दो हो सकता है, चार हो सकता है, चार हो सकत यह करके एक करेंट्टि यह ने वोट्ट ऐसे किया सीने किया और यह डी किया तो आइसे करके एक वोटिंग हुआ यह प्रैयरिटेक की के अधार पे वोट्टिंग हुई मालो दो सुप वोट्ट था वोट्टिंग हुई अब 200 वोट्ट होगा counting शुरू हुआ तो counting जब शुरू हुआ तो पता चला लो, गरबड हो गया यह तुछ, मल मोदी जी को हम ले लेते हैं, उनकी उमीद थी जीतने की, अब 200 वोट है, टोटल कितना वोट है यहाँ पे देखिए, टोटल 200 वोट है, इन 200 वोट में इनको कितना चाहिए, इनको चाहिए 101, मीनिमम 101 वोट चाहिए, मीनिमम 101 वोट चाहिए, ठीक है, इनको नहीं मिला, इनको माल लेते हैं हमको, हम माल लेते हैं 70 वोट मिला, राइट, यहीं से दिखे गेम शुरू होगा, हम माल लेते हैं 70 वोट मिला, हम यह माल लेते हैं कि इनको अब पहले राउंड में 70 वोट मिला, बन त सकते नहीं है तो आपने सुना होगा जब पहले राउंड में काम नहीं बनता तो दूसरे राउंड की जो काउंटिंग है वो शुरू हो जाती है अब पहले राउंड का काउंटिंग हो चुका है अब सेकेंड राउंड में क्या होता है सेकेंड राउंड में जिसको सबसे कम व इनकी जो प्रियरिटि थी एक नंबर की यह सबसे कम वोट आया अब सब्से कम वोट आया यह क्या हो गया बाहर हो गया अब यह बाहर हो गया धिकु अब यहीं पर इसी पर्टिकुलर पॉइंट पर आपको समझना है इनको अब हटा दिया गया, अब मालो की 20 आदमी ने इनको first पे vote किया था तो इनकी 20 vote खतम हो गई, 20 जो voting थी न, वो उसको खतम करके इनको round से बाहर किया गया, लेकिन, लेकिन क्या, लेकिन ये कि इनका जो second vote था यहाँ पर, ठीक है, सेकेंड में किसने मोधी जी पे दिया, किसने अमीच साह पे दिया, ये देखेंगे, किसने राहुल गांधी पे दिया, ये भी देखेंगे, तीसरा भी उठालो, ये किसने राहुल गांधी पे दिया, यानि कुछ ऐसे होंगे ना इसमें, जिन्होंने सेकेंड नमबर नितीश जी वाला जो है उस चिसी का नाम होगा तो सेकेंड यही वाला जैसे इनका वोट होता है उनको रेज से हटाया जाता है और race से हटाने के बाद जो वो second पहला तो खतम हो गया पहला तो उन्हीं को मिला था तो वो तो रद हो गया उनके बाद ठीक जो second priority पे जो voting हुई थी उसमें मालो किसी को 5 मिला किसी को 10 मिला किसी को 20 मिला जितना जिसको मिला अगर जो मोदी जी को मिला मोदी जी के हिस्से में ज 101 चाहिए अब 10 लोगों ने माल लेते हैं मोदी जी यहां पर हमको जब हम काउंट कर रहे थे तो दस और लोग दिखे जो मोदी जी के फेवर में थे तो इनका उस समय सत्तर था अब कितना हो गया एटी हो गया लेकिन बात अभी भी बनी अभी 110 चाहिए तो फिर क्या होगा लेडी जा चुक है अब मालो राहूल गांदी अब इसके बाद जब तीन लोगों की काउंटिंग होई तो पता चला राहूल गांदी सबसे कम वोट लेकि आ रहे तो इनके भी वोट को एज इस वल समाद इनको हटा दिया जाएगा रेस से और इनकी भी जो सेकेंड प्रियर कि हो सकता है कि राहूल गांदी वाले फेज में मैक्सिमम लोगों ने अमिसा को वोट कर दिया हो तो अभी तक तो लीड कौन ले रहे थे मोदी जी लेकिन हो सकता है थार्ड राउंड में कुछ काटे का चल रहा हो ज्यादा वोट इनको मिल जाए और यह रह जाए हो सकता है कि वह 105 लेके आ जाए और यह 102 पर ही रुख जाए यह पॉसिबल है क्योंकि थार्ड राउंड में सेकेंड पर किसने क्या वोटिंग किया तो पता ही नहीं था पहले अब जब हम थार्ड राउंड पर वोटिंग कर रहे हैं तो राहूल गांदी के वोट में हमें यह दिख र है तो यहीं वह तरही है जिससे वोट कांट किया जाता है ऐसे और इस सारा फिंट करना है इसको वोट कर रहा है, ये भी करेंगे, ये भी करेंगे, ऐसे करके उनको, अपने जो भी वैलेट पिपर मिला है उस पे उनको वोट करना है, that is single transferable voting system, वोट एक है वैलेट पिपर एक है, अपने वोट को ट्रांसवर कर रहा है, प्रेरिटी बेसे पे तो पहली बार में नहीं हुआ, तो दूसरा काउंटिंग होगा, तो जो सबसे पीछे में पिछड़ गया, जो सबसे पीछे रहे गया, तो जो सबसे पीछे रहे गया, उसको उस रेस से बाहर कर दिया जाएगा, और उसका जो second option है, यानि पहले priority पे, पहले box में priority जो थी, वोट दिया गया है, वो वोट जिस जिसको दिया गया है, यानि पांच लोगों ने किसी एक को दिया, दूसरे लोगों ने B को दिया, तो ये वाले को पांच वोट है तो चला जाएगा, तीन वोट B को मिला तो B के हिस्से में चला जाएगा, फिर C के हिस्से में चला अगर बाई चांस नहीं होगा थर्ड राउंड का होगा तो ऐसी करके राउंड चलते हैं तब तक होई जाना है नहीं होने का तब सवाल नहीं है तब होई जाएगा तब वो नहीं होगा तो नहीं होगा ऐसा नहीं होगा तो इसी लिए ये एक तरीका अपनाया जाता है राष्टपती के election में single transferable voting system इसी को कहते हैं एकल संक्रमणी मत पढ़ाली और इसी तरह से इनके vote को count किया जाता है hopefully confusion दूर हो गया होगा और चीजे समझ गया होगे तो इसको अगर समझ में आ गया और कोई दिक्कत रहे गई हो तो बताईएगा फिसको हम दोल डील करेंगे